यह दंडी किसकी है? क्या आप बस को सिधा स्वर्ग से यहां लेकर आयो? क्या कहा? स्वर्ग से लेकर आयो? कहना क्या चाहते हो? वरना इस सडेली बस में यह अपसरा क्या कर रही है? यह दंडी का कितना हुआ? यह दंडी नहीं है, इससे सलफी स्टीक, यह उतनी कॉसली नहीं है. इसलिए तो इससे हटा कर पूछ रहा हो ना, बताओ कितना हुआ? एट हांडर्ड बक्स. बक्स मतलब बकेट क्या? हां, बक्स का मतलब रूपे, यह स्टीक सिफ आठ सो रुपे की है, यह सौ रख लो, बाखी के बाद में दे दूँगा, ने, ने, रख लो, रख लो, प्लिस, स्टीक में तो, बक्स में तरभी नाचे, नाए ना, कहीं दूर चले, आ मिलर गले, कुई और जहाँ आए ना, मिलके तुमसे हाँ, दिलके जगे अर्मा, तनहा रहना अबना, तुमसे है ये कहना कृष्णा, बंदर के जैसे क्यों जूर रहा हूँ? इस लड़की को देखकर पूरी बस में सिर्फ मुझे गाना सुनाई दे रहा है, इसका मतलब ये वाई है कमला दादी, क्या है? यही गाना लगाना था क्या? क्यों गाने में क्या गुराई है? हाँ, ठीक है चलिया, कर लिया गया, उतरिये, उतरिये, जल्दी उतरिये, उतरिये भाई हाई, क्यापरहरकस. तो कितना क्यूट हैना, क्यापर वेपरकश कैपरा हैं ? Evet. क्यापरहख जिए भाई, क्यापरहरकश अगूट का स्ययन्टिफिक नेम् ये पर स्येपरहरकस है स्येंटिस्टनीम बाए क्या प्रा सरकस देखता कै बे ये बकरी नहीं है क्या हसी है जैसे गर्मी में बरसात हो गई हो पता नहीं ऐसी न्यूज मुझे ही क्यों मिलती है क्या रे कृष्णा बेहन के लिए तुने जिस एमेले के लड़के को पीटा था ना वो असल में साप की तरह है कब डसले भरोसा नहीं तू समहल कर रहना वो लड़की बस में बिलकुल अपसरा लग रही थी और हसी तो बॉलिवुड की हिरोई ये क्या यार बॉंसर बॉल की तरह इसकी सारी बाते मेरे सर की उपर से जा रही है एक गंटे से यही बात बोलके इसने पका दिया है बस में इसे कोई लड़की मिली थी जो इसे देखके हसी थी केले की पेड़ पर नारियल एक बार उख सकता है लेकिन इसे देखकर कोई लड़की हस दे मैं भला ये कैसे मान लूँ मानना है तो मान वरना जाके डैम से कूच जाना वो लड़की तो मुगले आजम फिल्म की मधुबाला की तरह खुबसूरत थी हमारी गाउ में आई थी एक मिनिट में नजरों से गायब हो गई कोई लड़की पटी नहीं है लगता है इसने पागल हो गया या हर जगा सिर्फ वही नजरा रही है अगर इस वक्त वो लड़की भागती हुई बस मुझे नजरा रही है तो इसका मतलब इसका मतलब मुझे ब्यार हो गया है ना पागा हो गया है या सब को नज़र आ रही है क्या चली से बाइक स्टाट करो प्लीज हालो तुमें किया रही हूं टाइम नहीं है चली करो यह क्या है यार मुझे भी समझ मुझे नहीं है केले के पेड़ पर भी नारिया लुख सकता है यार लगता है लड़की को मुझसे पहल नजर में प्यार हो गया वरना इकनी जल्दी भगा कर शादे रास्ते में मेरी मा को भी लेकर चलते हैं उन्हें मेरी शादी देखने की बहुत इच्छा है वो चाही हो टॉकिंगं जल्दी आमकी खेत में चलो यहां किसी को नाजा-नाजा ने काट लिया है इस इने एमरेजिएंसी वह क्या होता है अरे किसी को साप ने काट लिया है ठ्रीट्मेंट देना है तो इसलिए तुम मेरी बाइक पर बैठी हो को फास्ट अब्रक धाब्रा, हे मेरे विधाता, मौत का साया, साप का जहर, सब उतर जाए ए भगवार, इसे साप ने काट लिया, हम क्या होगा कौन हो तुम? डॉक्टर हूँ, इसे उजिंटली फर्स टेट देना होगा पानी पर बबुला, उजाले का दीप, होम बीम भट मेरी एक हैप करोगे प्लीज, कल तुमने बस में किसी को पीजा था न, वैसे इसे भी मार कर यहां से भगा दो न तुमने जो मंत्र पढ़े थे न, उससे ज्यादा इस लड़की का जादू मुझ पर चल गया है घर जाके खुद पर मंत्र पढ़ लो, बिल्कुल ठीक हो जाओंगे अंजान गाओं में अंजान आदमी की जान बचाने के लिए तुम इतना घबरा गई थी हाट है है करने के लिए जान पहचान की ज़रूरत नहीं होती he है थे है है जरा एक मिनट्ट हाँ कल्सुभात्ति रुपत्ति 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 कि एक बस है ये तो मुझे क्यों बता रहा है तुने कहा था ना मुझे कोई लड़की देखेगी तुम उंडन करवाएगी ये कोई लड़की नहीं है स्वर्क से उत्री अपसरा है टिकेट के पैसे दू या उसका इंतजाम कर लेगी कोई ये वो लड़की अब बेचारी बहुत दिनों से पीछे पड़ी थी कह रही थी कि प्यार नहीं क्या तो आत्मात्या कर लेगी मैंने कहा आत्मात्या करेगी तो माबाप का क्या होगा वही समझा कर आ रहा है चले अच्छा इसका में क्रिष्णा कौन है सुना है सबके पीछे बढ़कर प्रकोस करता है मेरे दादा जी ने कहा है उससे बच कर रहना इस दुनिया को हीरे और कांच के बीच का फर्क का पता अट्यान वैसा लड़का नहीं है यहां क्यों रोक दिया कि यहां तुमारा घर हां ओ व्रिया तुमारा नाम क्या है मेरा नाम मेरा नाम अंब बाद में मिलते हैं भाई तु कहां से आ रहे है बेटी बस ऐसे गुमने गई थी दादाजी क्या हो रहा है क्रिश्णा क्रिश्णा बगुले भगाने के बजाए यहां क्या कर रहा है महीं करने जा रहा था गाड़ी रुप गई ठीक है अभी चल निकल यह तो सरपंच की पोती निकली सीनू तेरी तो क्या कर रहा है मैं तेरा दोस्त तो दुष्मन तोड़ी ना जो पानी में डुको के मार रहा है तो उस दिन पंखे और मिक्सर ग्राइंडर पर देते हैं वैसी जैरेंटी देते हुए क्यों घूम रहा हो तबे तेरा तो कलर उतारूंगा उस खूसट की पोती हो सकती मुझे इस ये क्या है डबे से ज्यादा तो मेरे दिल की आवाज आ रही है वो देखो वो रहा तो ये बात है अरे पंखियों आज आपकी आजादी का दिन है यूजली तुम लोगों को मारते हो ना तो पर आज डबा क्यों इसका काम तो यह है ना वो मैं पंखियों को म्यूजिक सुना आता हूं तुझा हाथ आने के चैने खरीद लेना चैने चल हट बीस रुपे का रीचाजा पर कितना भाव खाता है आप यहां कैसे एक अजन फोन करना था घर पर सिगनल नहीं है यहां मिलेगा इसलिए दादाजी में यहां भीज़तिया यहां से आगे मैं लेकर जाता हूं चला वैसे तुमारा गाओं कौन से है है यहां मिलने आई हूं तुमारे दादाजी और मैं बहुत अच्छे दोस्ते बच्चों को जनम देना मुझे जो सुनाना है सुना ले मेरी माँ को कुछ भी का ना तो बहुत सटकेला इंसान हो इतना मारूंगा कि भूल जाएगा कि तो सरपांच है समझा मैं जानता हूं लड़किया सोचती कुछ है कहती कुछ है पर तुम्हारी बाते समझ मैं नहीं आती अक्चली मेडिसन सीट के लिए चार साल पढ़ाएगी है इसलिए सारी चीजों को उसकी सांटिफिक नाम से बुलाने की आदत हो गई है अगर दॉक्टर की भाशा में कहूं तो हमारे गाओं का सिगनल बुखार के मारे कमजोर रहता है यहां फुल सिगनल मिलता है पेड़ी हमारा टावर है यहां से अमेरिका के सरपांच से भी बात कर सकते हैं एक रिष्णा तुम्हारे चाचा से बात करनी है जरह नंबर मिला चाचा से बहुत प्यार है कैसा प्यार शे यह जा रहा हूं कहकर टीन दिन पहले निकले पताने घारि वहां जाकर कधा करो है हलो पत्य पत्यों से ऐसी ही बात करती है तुम्हें किसी से बात करनी थी यहां अप्त्य यहां कर लोक्षक क्या रहा है वह क्या है मेरी वाली व्यूटी टिपस पूच रही थी उसे वही बता रहा था वैसे तू यहां कैसे तू अगर एक लाग रुपे भी रख देगा तो भी मैं तू बारा नहीं लिखूंगा याद रखना अबे क्या हुआ इतना क्यों बढ़क रहा है यह बाला जी रिचार्ज वाला यार पैसों के लिए आया था तो बोल रहा है कि स्पेलिंग मिस् इनकी नहीं बहन का नाम क्या है वही बता रहा था रिया क्रुष्णा अच्छली मैं इस गाउं में किसी को नहीं जानती हूं गाउं देखना है तुम मेरा नंबर ले लो हाँ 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 बोलो नाइन जिरो तू थी तू पाइवेट फाइवेट तू अ हाथ असे कांप क्यू रहा है तुमारे कुछ नहीं इसके पीने का वग्त हो गया इसलिए मैं फोन में पहली बार लड़की का नंबर सेव कर रहा हूं ना इसलिए ओके अनिवे कल मिलते हैं बाई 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 यार ऐसा लग रहा है कि नंबर प्लेट लिखने माले को होर्डिंग मिला हो तेरी तो किस्मत कुल गई पार्टी तो होनी ही चाहिए आया यार पार्टी तो बंती है ना पगले पार्टी इतनी धीरे से मांगते है क्या पूरे गाउं में जश्न की आवाज गूजनी चाहिए स्टाट म्यूजिक डॉक्र साब फिश्ना क्या हुआ आधी रात को ऐसे क्यों चिल ला रहे हो क्या बात है अब जल्दी से सर्पंची की घर चलिए उनकी पोती जख्मी हो गई है वो बेहोश पड़ी है चलिए ना पहले क्या हुआ मुझे ठीक से बताओ तो कहां चली गई है ऐसे ड्राती क्यों तो यहां क्यों आयों मैंने सुचा किल की तरह को जोर वो रा जाएगा तो वही देखने आया था आया हुआ है मैं चाहते हूं कल तुमारे फ्रेंड के साथ तुम भी आय थे क्रश्णा पुछे पाहर लेकर चलो ना इतने अंधेरे में गाउं की असली सुन्दरता अंधेरे में दिखाए थी तिया ऐसा एक वेमस राइचर ने लिखा था वो हमारे गाउं के कुत्तों को नहीं जानता हो होगा मिलकर काटलेंगे की उसके अट थीक है पर दिवार कुदनी पड़ेगी तुम कर पाऊगी ना है जी तरहेे जाए तरहे आए अराम से अराम से आ मेरा हाथ पकड़ लो आजाओ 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 नीचे आओ मेरे कंदों पर रिया रिया डॉक्टर साब आप तो चलिए अंदर बच्चा घूम गया है कावेरी की हालत बहुत जादा खराब है ऐसी हालत उसे छोड़ के फिर तो रुपना ज़रूरी है चोड़ कितनी गहरी और कहां लगी है ये बदा दो मैं दवाई देता हूँ इसके लिए दवाई दीजिए पूंग है कि अब जब देखा लगी तुम्हारे लिए डॉक्टर के पास गया था वो नहीं यह आपाई और उन्होंने पुछा चोड़ कितनी गहरी है तो मैंने दिखा दिया आयू मैड कितना खूर मेरा है बता है अरे तुम डेंचन मत लो यह तो मेरे साथ रोज होते रहता है मुझे डर लगा कि कहीं तुम्हें कुछ ना हो जाए इतना दर किसलिए तुम्हें कुई बात में रिया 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 है अगर दुबारा केशी को पीठा ना तो मैं तुझे बहुत मारूँगा चलजा इसे ऐसे ही क्या जाने दिया बच कर जाएगा कहां इसमें सब के सामने मेरी पेशती की है इसके साथ क्या करना है कैसे करना सब मेरे दिमाग में क्रिशना ये सब क्या है बेटा वह मेले का बेटा तुझे जीने नहीं देगा हम यह गाव छोड़कर चले जाते हैं कहां जाएंगे हम यहां से जीना मरना इसी गाव में है वैसे तुझ यहां क्यों आई है तुझ घर जा और खाना बना के रख मैं आता हूं तुन्हें मेरी बात कभी मानी है तुम मुझे रुला कर माने के लिए ही पैदा हुआ है सारी फिर्मालिटीज आप देख लिए मैं देखूंगा में मुझे कॉल कीजिए ओके मैं मैं बिना किसी वज़े के नहीं मा रहा था हूसे मैं जानते हूं कि तुम कैसे हो इन फैक्ट मुझे खुद से ज्यादा तुम पर भरोजा है उससे बच कर रहना प्लीज उस दिन तुम वैसे मैं यहीं पर हूँ तॉम किया हुआ है हाई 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 तुम्हारे बारे में रिया ने सब कुछ बताया सुना है गाओं में सब को प्रपोस करते हो तो रिया को क्यों नहीं किया है तो तुम जानते हो कि मैं और रिया एक दुसरे को प्यार करते हैं है हमारी शादी में जरूर आना हा ओके फोन रिया को दो बाए क्या कह अज था है प्रिश्णा ने इस पर तुम्हारी कोई गल्ती नहीं है मैंने इप बिना सोचे प्यार करने की गल्ती कर दी मैं भी पागल हूं तुम्हें क्यों पसंद करोगी आखिर मेरे पास है ही क्या मैं तो मामुली आदमी हो ना मेरी बात तो सुनो क्रिश्णा अब सुनने के लिए क्या बचा कई भार लोगों ने मुझसे कहा है कि एक कववा कुछ भी कर ले कोयल नहीं बन सकता कहां गाव में डबा पीटने वाला मैं और कहां तुम शेहर की डॉक्टर क्यों पागलों जैसे बात कर तुम ही ने कहा था ना कि इस गाउं की औरते अपने पतियों से ऐसी बात करती हैं तुम पागल हो गई है क्या उसके पास है क्या जो तुने उसे पसंद किया